स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। और आज की हम अपनी सेवनटीन्थ वीडियो Vocab की स्टार्ट करते हैं। और Vocab हम कैसे करते आ रहे हैं, विद की या कहूँ विद Trick के साथ हर दिन पाँच वर्ड्स हम याद कर रहे हैं। अब तक की सिक्सटीन वीडियो हम कर चुके हैं, हर एक में पांच पांच वर्ड हमने किए हैं। अगर जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखी है तो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर वो वीडियो आप देख सकते हैं। ओके, बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जो पहला जो वर्ड है वो है बेडीजन। बेडी, बेडी, अरे यार, बेडीजन। ओके, इसका मतलब होता है भड़कीले कपड़े पहनना। बेडीजन इसका मतलब होता है भड़कीले कपड़े पहनना। और इस वर्ड को हम याद करेंगे, जो हमारी Trick रहेगी इसको याद करने की, बेदी जान, बेदी जान। ओके, ये वर्ड किसी से रिलेटेड नहीं है, बस याद करने के लिए है। अपने आ, ख्याली पुलाव कृपया करके ना फुलाएं। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इस वर्ड को देखते हैं। बेदी जान, बेदी जान भड़कीले कपड़े पहनती है, भड़कीले कपड़े, भड़कीले कपड़े पहनती है। तो ये किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं है, बस याद करने के लिए ये चीजें हो रही हैं। कहीं सोचो कि किसी के ऊपर टिप्पणी की जा रही है। तो बेदी जान यहाँ पर Trick आ गई और भड़कीले कपड़े पहनना यहाँ पर मीनिंग भी आ गया। क्लियर? तो बेडीजन इसका मतलब होता है भड़कीले कपड़े पहनना। ओके ओके, फर्स्ट वर्ड के बाद हम सेकंड वर्ड की तरफ चलते हैं। जो सेकंड जो वर्ड है वो है स्क्रिम्प। सेकंड जो वर्ड है वो है स्क्रिम्प। इसका मतलब है किफायत में, किफायत से रहना या बचत में रहना। क्लियर होता है ना, कई जो लोग होते हैं वो बड़े ही सोच समझ के चीजें खर्च करते हैं, वो बड़े ही बचा कर चीजों को चलते हैं। तो स्क्रिम्प का मतलब होता है बचत में रहना या किफायत से रहना। क्लियर? और अब हम स्क्रिम्प को हम याद करेंगे। देखो स्क्रिम्प की कहीं ना कहीं जो प्रोनाउंसिएशन है ऐसी क्रीम, इसे हम याद करेंगे ऐसी क्रीम, ऐसी क्रीम से। क्लियर? ओके, हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। ऐसी, ऐसी क्रीम, ऐसी क्रीम लगाओ, ऐसी क्रीम लगाओगे तो किफायत से रहोगे। तो किफायत मतलब कि भैया महंगी क्रीम नहीं लगानी है, किफायत में रहोगे या किफायत से रहोगे, जो भी है आप कर लेना। क्लियर? स्क्रिम्प जिसका मतलब है किफायत से रहना, और हमने इसको याद किया ऐसी क्रीम से। यहां पर इसकी की भी आ गई और किफायत में रहना या रहोगे, यहां पर इसका मीनिंग भी आ गया। ओके, सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड जो वर्ड है वो है ब्लाइथ। ब्लाइथ, ओके, इसको हम, इसका मतलब है खुश या प्रसन्न। यहाँ पे एक और नया आना था बट मुझसे वो लिखा नहीं जा रहा था, तो इसको एक बार देख लेना, ये एरर है, राइटिंग एरर है, मुझसे ही हुआ है। ओके, ब्लाइथ, ब्लाइथ का मतलब होता है खुश या प्रसन्न, प्रसन्न होना। ओके, इस वर्ड को हम करेंगे बिल्ली। देखो ब्लाइथ का कहीं ना कहीं जो प्रोनाउंसिएशन है वो बिल्ली थी, बिल्ली थी, ब्लाइथ यानी बिल्ली थी, ऐसे हो रहा है।
इसकी कहीं ना कहीं प्रोनाउंसिएशन इससे हो रही है। तो इसको एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। हमारे पास जब हमारे पास जब हमारे पास जब हमारे पास बिल्ली थी, जब हमारे पास क्या थी भैया, बिल्ली थी, तो हम बहुत खुश थे। अब वो नहीं हमारे पास, तो हम तो हम बहुत खुश थे या प्रसन्न थे, जो भी आप चाहें वहां लिख सकते हैं, खुश थे। क्लियर। तो यहां पर आ गया बिल्ली थी, आ, की भी आ गई और खुश, आ, खुश इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर। ओके, थर्ड वर्ड हमारे, इसके बाद हम चलते हैं फोर्थ वर्ड की तरफ। फोर्थ जो वर्ड है वो है कोमोशन। कोमोशन ये जो है इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो इसकी है कोमोशन। क्लियर। इसका मतलब है हंगामा। कमोशन का मतलब होता है हंगामा। और इस वर्ड को हम याद करेंगे कमोशन के कहीं ना कहीं इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो कमीशन से मिलती जुलती है। कमीशन या कमोशन ऐसे कर लेंगे। देखो आप जब कमीशन मांगते हैं ना किसी से कि भैया मैंने ऐसे तुम्हारा काम करते हैं मुझे मेरा कमीशन दे दो, तो होता क्या है अक्सर कमीशन मांगने पर क्या होता है, हंगामा होता है। बड़ा ही अच्छा वर्ड है, याद करने में बहुत आसानी होगी इसको। कमीशन से आप इसको अच्छे से रिलेट कर सकते हो। ओके, कमोशन, कमोशन का मतलब होता है हंगामा और हमने इसको याद करना है कमीशन से। कैसे, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। कमीशन, कमीशन, कमीशन मांगने पर, कमीशन मांगने पर हंगामा हो गया, कमीशन मांगने पर हंगामा हो गया। क्लियर। ओके, हंगामा हो जाता है, कमीशन मांगने पर हंगामा हो जाता है। यहाँ पर की आ गई और हंगामा यहाँ पर मीनिंग भी आ गया। क्लियर। फोर्थ वर्ड हमारा यहाँ पर खत्म होता है और इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है उसको हम देख लेते हैं। जो ये वर्ड है सुपाइन, ये है सुपाइन। क्लियर। सुपाइन, सुपाइन का मतलब होता है आलसी, लापरवाह, आलसी या फिर लापरवाह। इसका जो, इसको हम याद करने वाले हैं सुपाइन को सूप पीने, क्योंकि इसकी प्रोनाउंसिएशन कहीं ना कहीं वैसे है, ये सूप ही है, ये ऐसे लग गया। एक मिनट में इसको रफ कर देता हूँ। क्या होना कि अरे यार एक तो ये लास्ट में पता नहीं इसकी क्या हो जाता है, अलग ही तरीके की अपनी मर्जी चलने लग जाती है पेन की। आ, हमने इसको करना है सूप, सूप पीने। ओके, सुपाइन, सुपाइन का मतलब है आलसी और हमने इसको याद करना है सुपाइन, सूप पीने। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सूप पीने, सूप पीने वाले लोग, सूप पीने वाले लोग आलसी होते हैं। देखो ये एक काल्पनिक बात है, यहाँ पर याद करने तक ही है, इसको रियल में मत लगा देना कि कहीं सूप पीता हुआ कोई आदमी देख लिया और लग गए आलसी आलसी लापरवाह, उसी को सुपाइन कहने लग गए। ओके, सूप पीने वाले लोग आलसी होते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर अरे वाह क्या राइटिंग लिखी है यार मैंने। सूप पीने, सूप पीने यहाँ पर आ गया इसका की और आलसी यहाँ पर आ गई मीनिंग। ये मुझे लगता है कि सबसे बेटर यही रही है अब तक की, जो अच्छे अच्छे से समझ आ रही है। ओके, अब एक बार जल्दी से इनकी रिवीजन कर लेते हैं। बेडीजन, बेडीजन का मतलब होता है भड़कीले कपड़े पहनना और हमने इसको याद किया बेदी जान से। क्लियर। बेदी जान कैसे पहनती है, भड़कीले कपड़े पहनती है।
सेकंड वर्ड हमने किया स्क्रिम्प। स्क्रिम्प का मतलब होता है किफ़ायत से रहना या बचत से रहना, और इसको हमने याद किया है ऐसी क्रीम से। ऐसी क्रीम लगाओगे तो भैया किफ़ायत में रहोगे, या ऐसी क्रीम दिवाओगे किसी को तब भी किफ़ायत से रहोगे। तो सोच लेना जब भी किसी को क्रीम दिलवाने जाओ तो रेट देख लेना वहां पे। अगला जो वर्ड हमने किया ब्लाइथ। ब्लाइथ को हमने किया, इसका मतलब होता है खुश, प्रसन्न, और इसको हमने याद किया बिल्ली थी। जब हमारे पास बिल्ली थी तो हम क्या थे, बहुत खुश थे, उसके साथ खेलते थे, अब पता नहीं कहाँ गई वो। ओके, कमोशन। कमोशन का मतलब होता है हंगामा, और हमने इसको याद किया कमीशन से। कमीशन मांगने पर क्या हो जाता है, हंगामा हो जाता है, हंगामा हो जाता है। अगला जो वर्ड हमने किया सुपाइन। सुपाइन का मतलब होता है आलसी या लापरवाह। सूप पीने वाले लोग कैसे होते हैं, आलसी होते हैं। क्लियर हुआ? I hope so आप लोगों को ये पांचों वर्ड याद हो गए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें इसको और सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें वीडियो को भी भाई साहब, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब शेयर करो। और इस वीडियो की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक, Telegram group का मैंने लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, जाके ज्वाइन कर लीजिए। Facebook Page का भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां पर जाके आप उसको लाइक कर लीजिए, ग्रुप भी मिल जाएगा वहां पर। वहां पर आपको बहुत सारी पीडीएफ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सब चीज़ें वहां मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें वहां मिलेंगी। I hope so आप लोगों को ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching this video.